तुम लोगों को पता है TWITTER भी बॉलीवुड के पांचोली की तरह ही है। साला कुछ भी गलत होता है तो घेरे में सबसे पहले वही आता है। हैशटैग और पांचोली दोनों एक जैसे हैं, रहे या ना रहे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। खैर ज़्यादा पांचोली पांचोली नहीं करूँगा, वरना हो सकती है कल को मेरी भी खबर आ जाए। आएगी तो घेरे में ले लेना उसको। और हाँ, TWITTER पे हैशटैग ट्रेंड ज़रूर करवा देना, क्योंकि TWITTER पे हैशटैग ट्रेंड करवाने से ही तो इंसाफ मिलता है क्या, जैसे जेई नीट वालों को मिला, एसएसआर को मिला। कुछ लोगों को लगता है कि मैं stand up comedy के लिए बहुत छोटा हूँ, और ये वही लोग हैं जिनको लगता है कि TWITTER पे हैशटैग ट्रेंड करवाने से इंसाफ मिलेगा। खैर जाने दो। तुम लोगों को पता है इंडिया में सड़कों से भी ज़्यादा कोई ख़राब चीज़ है तो वो है सीरियल्स। साले लोग स्टोरी ख़त्म ही नहीं करते हैं। जैसी टीआरपी कम होती है कोई ना कोई नया कैरेक्टर ऐड कर देते हैं, घर के पति का अफेयर करवा देते हैं। यहाँ नॉर्मल लाइफ में अगर तुम्हारी मम्मी को पता चल गया कि तुम्हारे पूज्य पिताजी का अफेयर चल रहा है तो भाई साहब उम्मीद ही छोड़ दो कि तुम्हारी मम्मी वो सीरियल वाली बहू की तरह अफेयर वाली लड़की को दूर भगाने की कोशिश करेगी, उल्टा दहेज के पैसे वापस लेके तलाक देके चल जाएगी। हो क्या? हाँ, इंडिया में हर सौ में से दस तलाक के केस इसी वजह से हो रहे हैं। खैर जाने दो, मैं तो झूठा हूँ, मैं तो झूठ ही बोलूँ। खैर हम कहाँ पे थे? हम सीरियल्स पे थे। ये सीरियल्स वाले भाई साहब जैसे ही देखते हैं टीआरपी कम हो रहा है, व्यूअर्स एंगेज नहीं हो रहे हैं, तो सीधा घर की बहू को प्रेग्नेंट कर देते हैं। और एक चीज याद रखना, उसका पति सिर्फ उसका हाथ छुएगा और इतने में ही पूरे घर वालों को गुड न्यूज़ मिल जाएगी। हम लोगों ने जो स्कूल में पढ़ा था भाई सब गलत पढ़ा था, वो सब करने से कुछ नहीं होता भाई, सब गलत है, सब गलत है, सिर्फ हाथ छूने से होता है। और ये सीरियल वालों से भाई मेरी एक रिक्वेस्ट है भाई, प्लीज़ यार, प्लीज़ यार, चोदू तो मत बनाओ यार, प्लीज़ भाई चोदू तो मत बनाओ यार। तुम लोगों को बता दूं कि मुझे बच्चे बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन एक चीज़ मत भूलना, मैं झूठा हूँ। और जितने लोग बैठे हैं यहाँ पे सबको बता दूं, I am a YouTuber also. तो जब मैंने अपने करियर की स्टार्ट की ना, तब एक बच्चे ने मेरा जीना हराम करके रखा था। दिन को रिकॉर्डिंग करने बैठूं तो रोने लगे, रात को रिकॉर्डिंग करने बैठूं तो रोने लगे। साला इतना तो रिया ने सॉरी बाबू बोलने पे नहीं रोया था। खैर इसमें बच्चे की भी कोई गलती नहीं थी, साले ये न्यूली मैरिड कपल्स नई शादी हुई है, रातें और दिन रंगीन करना तो बनता ही है इनका। एक दिन मैं रिकॉर्डिंग करने बैठा तो फिर से वो बच्चा रोने लगा। मैंने कहा मुझे आज जानना है कि इसकी प्रॉब्लम क्या है। मुझे जानना था कि वो आखिर क्यों रो रहा है। पड़ोसी का बच्चा था, उनके और हमारे घर में आना जाना लगे रहता था। और भैया हम चल दिए देखने की आखिर क्यों रो रहा है बच्चा। सामने का मेन डोर खुला था, हम घुस गए, इधर बच्चा रो रहा है और दूसरा दरवाज़ा बंद था। और हम गए तो फिर की होल से झाँक के देखा तो न्यूली मैरिड कपल्स भैया सब समझ में आ गया। ये भाई इतना एक्साइटेड क्यों हो रहा है? भाई रियलिटी में वापस आ जाए, ये तुम्हारी ब्रेजर्स की स्टोरी नहीं चल रही थी कि मैं सीधा जाके ज्वाइन कर लेता। आठ दस मिनट की स्टोरी और बताता तो ये सच में हिलाने लगता, मैं बता रहा हूँ तुम लोगों को। भाई ऐसे करोगे तो हॉर्नी जेल में दिखाई दोगे बहुत जल्द। खैर जाने दो, स्टोरी बहुत अच्छी बना लेता हूँ शायद मैं, सीरियल वालों से तो ज़्यादा ही अच्छी बना लेता हूँ, कम से कम इसके जैसे लोग विश्वास तो कर लेते हैं। खैर तुम लोग भी सोच रहे होगे कि मैंने बच्चे के साथ क्या किया। एनी गेसेस? तुम लोग ही बताओ क्या किया होगा। हाँ भाई बोल। मार दिया। भाई क्राइम पेट्रोल चल रहा है यहाँ पे, बच्चे मारते फिरूंगा मैं। और कोई बताओ भाई। हाँ भाई तू बोल। दूध पिलाया। मेरे पे दिख रहे हैं तुझे? दिख रहे हैं? मैं दूध पिलाऊंगा उसे? दूध पिलाया। खैर लेने की बारी अब हमारी है, बहुत दूध दूध कर लिया। कैसे सिंगल हो आप? चलें फिर डेट पे। देखो मना मत करना, जोक कंप्लीट कर लेने दो बस। बहुत रईस हूँ मैं, बता रहा हूँ, नीता अंबानी जैसे शौक पालता हूँ मैं, सबको बता दूँ यहाँ पे मैं। सोने का बाथरूम है मेरा, और कभी कभी तो आईपीएल भी जितवा देता हूँ। देखो रईसी पे मेरे शक मत करना। तुम लोगों को एक बात बता देता हूँ, मेरे दादाजी के निधन के एक दिन पहले मैंने उनकी दोनों किडनियाँ निकाल ली और जाके आईफोन ट्वेल्व ले लिया, वो बिना चार्जर वाला। और अगले दिन घर वालों को बता दिया कि दादाजी चल बसे हैं। लेकिन याद रखना पैसे बहुत आ गए उससे मेरे पास। ये थोड़ा डार्क हो गया क्या? चलता है यार, चलता है। सुनो सुनो सुनो, मेरे पास एक आइडिया है, मेरे पास एक आइडिया है। हम लोग स्टैंड अप के इतिहास में एक सबसे नया चीज़ करते हैं जो किसी ने नहीं किया होगा। तुम लोग मुझे रैंडम वर्ड्स बोलना, मैं उस पर जोक मारूंगा, ठीक है भाई? क्या मोदी जोक्स? जी कौन लगाएगा साले, जी लगाओ। और बोलो किसके ऊपर जोक्स मारना? गर्लफ्रेंड के ऊपर। अच्छा ये बताओ कितनों की गर्लफ्रेंड है यहाँ पे? सबकी है? साले गर्लफ्रेंड नहीं रखेल रखो, नॉर्मी हो क्या गर्लफ्रेंड रखते हो? खैर मैं ये सेकंड जनरेशन यूट्यूबर हूँ तो मैं ये नॉर्मी क्रिंज ये सब में ज़्यादा बिलीव करता हूँ। मैंने बोला इसका मतलब ये नहीं है कि मैं ये सबको प्रमोट करता हूँ, ठीक है? Break her bed not her trust.
बोलना पड़ता है यार, वरना लोगों को तो जज करने का मौका चाहिए और क्या। देवर भाभी जोक्स, अबे नहीं क्या समझ रखे हो बे, यूट्यूब का ट्रेंडिंग सेक्शन की Twitter का हैशटैग, जो मर्जी आ रहा है वो बोले जा रहे हो। खैर निराश नहीं करेंगे। अच्छा तुम लोग में से कितनों ने अभी तक अपनी भाभी के मजे लिए हैं? किसी ने नहीं? नॉर्मी हो क्या भाई? यार रिपीटेड जोक्स हो गए, एक एक stand up comedy में दो रिपीटेड जोक्स, करियर संकट पे डाल रहा हूँ मैं अपना। अब थोड़ा ठग लाइफ करते हैं। अच्छा मैं तुम लोग से एक सवाल पूछूं, इंडिया के सबसे बड़े बड़े स्कैम्स का नाम बताओ। विजय माल्या, नीरव मोदी, क्या सत्यम और स्कैम 1992। अब मैं तुम लोगों को एक स्कैम बताऊं, PM cares fund.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time. I just been living.
अच्छा तुम लोगों को एक बात बताता हूँ, एक बार मुझे ट्रेन पे एक भिखारी मिला, हट्टा कट्टा था, कमा सकता था, भीख मांगते मांगते मेरे पास आया, कहता है भगवान के नाम पे दे दो। मैंने कहा हम भगवान पे नहीं मानते, हम नास्तिक हैं।
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time.
मुझे अपनी ज़िंदगी में तीन चीज़ें कभी समझ नहीं आने वाली है। पहला कानून, क्योंकि वो तो सिर्फ गरीबों के लिए होता है, अमीरों के लिए होता नहीं। तभी आज नेता से लेके पार्षद जिनके ऊपर कई क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं वो भी आज पॉलिटिक्स में हैं। और दूसरी लड़कियां, क्योंकि भाई हमसे कभी पटी नहीं ना यार, तो समझने का मौका मिला नहीं। साले केंद्र विद्यालय के वो छपरी लड़के ले जा रहे हैं, पता नहीं क्यों शरीफ लड़कों से क्या नफरत है लड़कियों को। और तीसरा मेरा दोस्त गूंगा है, एक दिन व्हाट्सएप पे मैसेज करता है और बोलता है भाई मुझे पैशन फॉलो करना है। मैंने बोला क्या करना है तुझे? तो कहता है कि सिंगर बनना है। मैंने कहा साले दिमाग तो ठीक है ना तेरा? तो कहता है भाई एक अमेरिका का फेमस बुक राइटर है, वो अंधा था लेकिन आज इतना फेमस है। तो मैंने कहा साले फिर भी वो अंधा था, तू तो गूंगा है। कहता है भाई मुझे डीमोटिवेट कर रहा है तू। मैंने कहा अच्छा जी हम डीमोटिवेट कर रहे हैं। मैंने कहा चल तू गा, एक बारी गा तो सही, एक बारी गा तो सही। मैंने कहा तू गाने स्टार्ट कर भाई, नो ओवरनाइट सक्सेस दिलवा देंगे साले, इंडियन आइडल पे खड़ा करा देंगे, तू गा तो। अब देखो फिजिकली डिसेबल लोगों का मैं मजाक उड़ा रहा हूँ तो ये मतलब नहीं है कि तुम लोग भी उड़ाओगे, वरना लोग क्या कहेंगे Bhupesh Kumar की ऑडियंस चूतिया है, इंडिया का साला यंगेस्ट स्टैंड अप कॉमेडियन और उसकी ऑडियंस चूतिया, अच्छा लगेगा क्या सुनने में? इसीलिए मत करना। और किसी को कुछ कहना है? परफ्यूम कौन सा लगाते हो? रेड हिट। क्या हुआ वो परफ्यूम नहीं है? मैं तो वही लगाता हूँ यार। अब देखो मैं तो वैसे सब्सक्राइब करने के लिए बोलता नहीं, लेकिन अब बोल रहा हूँ तो सब्सक्राइब कर देना प्लीज़। वीडियो आखिरी तक देखे हो, सब्सक्राइब कर दो, चोदू मत बनाना, बस चोदू मत बनाना। चलो ठीक है, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।